ये संग्रहालय मेरे पिछले तीस साल का कलेक्शन है जो मैंने Thar Heritage Museum ट्रस्ट को डोनेट कर दिया है। मेरा उद्देश्य है कि यहाँ की जो मरुस्थल की जो लोक कला है, संस्कृति है, विरासत है, स्थापत्य कला है, उसका संरक्षण हो तथा आने वाली पीढ़ियाँ, विद्यार्थी, शोधार्थी सभी इसे देखें और इसे समझें और इसे प्रेरणा लें कि अपनी संस्कृति का क्या मूल्य है। तो ये जो आप पेंटिंग देख रहे हो ये स्नेक एंड लैडर्स गेम के बारे में है, सांप सीढ़ी का खेल है। और ये सांप सीढ़ी का खेल जो है ये इस हमारे यहाँ Jaisalmer में इसको घर घर ले जा कर के बताते थे कि अगर अच्छा काम करेगा ज़िंदगी में तो सीढ़ी चढ़ कर के स्वर्ग में जाएगा और अगर गलत काम करेगा तो वो सांप के माध्यम से नरक में जाएगा और नरक में क्या-क्या उसको सज़ा मिलेगी वो भी इसमें वर्णन है। तो हमारे यहाँ कोई सात आठ वर्ष पहले कोई एक स्टूडेंट आया था डेनमार्क यूनिवर्सिटी से, उसने इस पेंटिंग पर पीएचडी की है, डॉक्टरेट किया है। तो इस पेंटिंग को जो आज के बच्चों को पता है कि ये विदेशी खेल है स्नेक एंड लैडर्स, लेकिन ये डिक्लेयर हुआ है पीएचडी से कि स्नेक एंड लैडर्स जो गेम है यह भारत का है ओरिजिनली और ये हिंदुत्व हिंदुज़म से निकला हुआ एक पूरी प्रेरणा है। ज्ञान चौपड़, इसको ज्ञान चौपड़ भी कहते हैं। ये जो आप देख रहे हो ये हमारे यहाँ के अलग-अलग फोटोग्राफ है जिसके माध्यम से मैं ये बताता हूँ कि हमारे यहाँ हर जाति का अलग-अलग पहनावा है। जैसे ये आप देखिए, ये जोगी जाति की महिला है तो इसने बीडेड ज्वेलरी पहन के रखी है, ये स्वयं बनाते हैं। ये विधवा का चित्र है, विधवा जो हमारे यहाँ रेड डार्क कलर के कपड़े पहनती हैं। ये हमारे यहाँ का सुहागवती औरत का चित्र है, सुहागवती औरत जो है हमारे यहाँ जो श्रृंगार करती हैं वो सोलह श्रृंगार का है हमारे यहाँ का। और ये करना भील का चित्र है जो लंबी मूछों के लिए इनका नाम Guinness book of world record में था, लंबी मूछों के लिए। लगभग ये लगभग कोई तीस साल पहले इनका सिर काट दिया गया और आज तक पता नहीं चला है कि किसे किसने इनको मारा। और इसके अलावा ये जो आप चीज़ें देख रहे हैं यहाँ पर, ये सब हुक्म पशुधन से संबंधित है। हमारे यहाँ की मरुस्थल की, Jaisalmer की, Thar Desert की अर्थव्यवस्था जो है वो पशुधन आधारित रही है। हर व्यक्ति के पास दो सौ गाय हैं, बकरी है, भेड़ है, ऊँट है और हर वर्ष वे लोग मेल एनिमल जो है बेचते रहते थे और उससे उनकी आजीविका होती थी। तो उससे संबंधित जो मुझे चीज़ें मिली उसका मैंने यहाँ डिस्प्ले किया है। जैसे ये ऊँट को या किसी पशु को ब्रांड करने के लिए काम में आता था। इसको गर्म करके चिपकाते थे तो पता चलता था कि ये पशु किसका है। ये कैंची है स्पेशली जो ऊँट के बाल काटने में काम आती थी। इसको भी बनाने वालों ने इतना सुंदर बनाया है जैसे ये मेंढक है, नाचता हुआ मेंढक है ये। तो पुराने ज़माने की जो भी चीज़ बनती थी सुंदर बनती थी, दादा की चीज़ पोता यूज करता था और जनरेशन जनरेशन उसका उपयोग होता था। अब आजकल हर चीज़ प्लास्टिक की बनने लगी है और यूज़ एंड थ्रो होने लगी है। ये ट्रैप है हमारे यहाँ जो है तीतर, बटेर, खरगोश इत्यादि का कुछ जातियों में परंपरा रही है शिकार की, तो ये शिकार करने में काम आता था पुराने समय में। ये ऊँट के पाँव बांधने का हबल है ताकि ऊँट जो है लंबी दूरी तक नहीं चला जाए, जब चाहो उसको पकड़ करके लेके आ जाओ। और ये हमारे यहाँ के मिट्टी के घर है सा, मिट्टी के घर ये गर्म, गर्मी के अंदर ठंडे रहते हैं और सर्दी के अंदर गर्म रहते हैं। और हमारे यहाँ हर गांव के अंदर मिट्टी के घर है और महिलाएं जो है अपने हाथ से जो है ये सारा ही जो मांडने हैं मिट्टी के प्राकृतिक रंगों से अपने हाथ से बनाती और महिलाएं अपनी ज़िंदगी बिता देती हैं घर को मेंटेन करने के लिए, घर को सजाने के लिए, संवारने के लिए। तो ये हमारे यहाँ के ट्रेडिशनल मिट्टी के घर हैं और ये भी पशुधन से संबंधित है। ये हमारे यहाँ का पीने का पानी का तालाब है। हमारे यहाँ आज भी तालाब खड़े हैं। यहाँ गांव में आप जाएंगे, हर गांव के अंदर जो प्राचीन कुएं, तालाब, बावड़ियाँ हमारे पुरखों ने, हमारे पूर्वजों ने खूब बनाई थी। तो ये पानी के पीने के पुराने प्राचीन साधन है जो धीरे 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 अब खत्म हो रहे हैं, लेकिन इसकी स्थापत्य कला और इसका सौंदर्य जो है दर्शनीय है। ये मान लो कोई कुएं के अंदर गिर जाए, तालाब के अंदर गिर जाए तो उसको निकालने के लिए है। तालाब के अंदर गिर जाए, कुएं के अंदर गिर जाए, ये ऐसे अंदर जाता है और ये कपड़े के अंदर फंस जाता है और उसे क्या है, इंसान को बाहर निकाल दिया जाता है। ये छाछ बनाने के लिए, लस्सी बनाने के लिए ये जर्दा रखने की डिब्बी है। इसके अंदर जर्दा रखते थे, चूना रखते थे, ये चूना और इधर जर्दा रखते थे। ये पुरानी डिब्बियाँ है। ये सुरमादानी है, इसमें आँख में सुरमा लगाते थे। हमारे यहाँ की महिलाएं खुद सुरमा बनाती थी और आँख में लगाती थी, जिससे आँख में इन्फेक्शन नहीं पड़ता और आँख बड़ी सुंदर और अच्छी दिखती है। इसमें भी देखो आप, बहुत बारीक और बहुत सुंदर काम किया हुआ है, फूल पत्तियां के चित्र बने हुए हैं। ये इत्रदानी है, ये इत्रदानी है, इससे इत्र छिड़कते थे हमारे यहाँ, और गंगा जल भी।
ये आग जब माचिस नहीं होता था, लाइटर नहीं होता था, तो इसको पत्थर पे रगड़ते थे, जिससे जो चिंगारी पैदा होती थी तो आग पकड़ में आती थी। ये हुक्म सरोता है, इसे सुपारी भी काटते हैं हमारे यहाँ और इसे ओपियम भी की भी ओपियम भी काटते हैं हमारे यहाँ, ओपियम काटने के लिए भी। इसको भी देखो आप, बनाने वालों ने कितना सुंदर बनाया है और इसके ऊपर जो काम और कारीगरी की गई है वो वाकई में देखने लायक है। ये जो आप देख रहे हो ये काजल की डिबिया है, इसके अंदर कांच भी लगा हुआ है आंख में काजल लगाने के लिए। छोटी सी डिबिया है काजल की, ये चांदी की बनी हुई है। इसी प्रकार से ये आप देखेंगे तो ये हाथी दांत का चूड़ा है, हाथी दांत का चूड़ा है, ये सुहाग का प्रतीक है। हमारे यहाँ मरुस्थल की हर महिला की जब शादी होती है तो उसको चूड़ा पहनाया जाता है, यह सुहाग का प्रतीक है हमारे यहाँ। और जब पति मर जाता है तो इसको उतार दिया जाता है। विधवा औरतें जो है चूड़ा नहीं पहन सकती परंपरा अनुसार। तो पुराने ज़माने में हमारे यहाँ हाथी दांत के चूड़े होते थे और अब आजकल जो है प्लास्टिक के चूड़े बनने लगे हैं। ये लकड़ी की कांगसी है, देखो आप, ये भी हाथ की बनी हुई है। अब कांगसी भी प्लास्टिक की बनने बनने लगे हैं। ये कांगसी लकड़ी की है। ये मुल्तानी मिट्टी है, आप जो देख रहे हो। ये हमारे यहाँ के तीन पेड़ हैं जो गर्मी के अंदर हरे भरे होते हैं और इसका नाम है केर, सांगरी और कुंबटिया। ये तीन पेड़ हैं, इसके अंदर जो फल लगते हैं इसकी सब्जी बनती है और ये बहुत पॉपुलर, बाहर के जो लोग आते हैं तो उनको बड़ा आश्चर्य होता है कि रेगिस्तान में गर्मी के अंदर ये पेड़ जो है फल देते हैं। जब मई जून का समय आता है सब कुछ सूख जाता है, तो इन्हीं पौधों के अंदर जो है, इन्हीं पेड़ों के अंदर, झाड़ियों के अंदर जो फल लगते हैं वो पशु पक्षी भी खाते हैं और यहाँ के इंसान भी इसकी सब्जी बना करके खाते हैं बड़े चाव से। और ये काजू और बादाम से महंगी सब्जी होती है हमारे यहाँ। ये बकरे का बना हुआ है और ये बकरे की चार टांगे हैं। ये पानी के पात्र हैं, इसके अंदर पानी रखते थे और पानी ठंडा और फ्रेश रहता था इसके अंदर। ये जो आप देख रहे हो ये कावड़ है, इसको घर घर ले जा करके बताते थे। ये पूरी स्टोरी है, जैसे इसके अंदर रामायण है, महाभारत है, पाबू जी की है, ये पूरी स्टोरी है जो रात भर चलती है।
ये कुछ जो आप देख रहे हो ये घास काटने के और क्रॉप काटने के लिए औजार हैं हमारे यहाँ के। ये बहुत अच्छे शकुन माने जाते हैं। मान लो कोई औरत घड़ा उठाए सामने आ जाए तो वो सबसे बेस्ट शकुन माने जाते हैं हमारे यहाँ। कोई सुहागवती औरत घड़ा उठाए हुए सामने आ जाए तो समझ लीजिए कि दिन बहुत ही बढ़िया निकलेगा। तो यहाँ के जो लोग हैं, मरुस्थल में जो लोग रहते हैं यहाँ, वो घर से बाहर निकलते वक्त जब शुभ मांगलिक कार्यों में जाते हैं तो शकुन जरूर देखते हैं कि सामने कौन आ रहा है। ये कुछ दिए हैं जो लोहे के बने हुए हैं और ये देसी घी से चलते थे। हमारे यहाँ देसी घी होता है थार पारकर का, गाय का, तो इसके अंदर ये दिए जलाए जाते थे मंदिरों के अंदर। ये कुछ पट्टे हैं हमारे यहाँ के। ये कुछ युद्ध में काम में आने वाले चीज़ें हैं जो राजपूत लोग यूज करते थे, ढाल है। और ये हमारे यहाँ के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। हमारे यहाँ एक जाति होती है मांगनियार। मांगनियार लोग बोरा साहब गाने बजाने का काम करते हैं और आपको पता होगा कि ये अपने दादा से परदादा से घर पे ही अपने तालीम मिल जाती है, उनको ज्ञान मिल जाता है। तो मांगनियार लोग जो हैं किसी कॉलेज में यूनिवर्सिटी में नहीं सीखते संगीत की तालीम, उन्हें अपने घर पे ही परंपरा अनुसार अपने दादा से अपने पिता से संगीत का ज्ञान मिल जाता है और ये लोग संगीत की साधना करते हैं। और ये अलग-अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो आज से सौ सौ साल दो सौ साल पुराने पहले चलते थे। जैसे ये रावण हत्था है, ये सारंगी है, ये पुंगी है, तो ये अलग-अलग वाद्य यंत्र हैं। ये भी सारंगी अलग डिज़ाइन की। ये एक विदेशी वाद्य यंत्र है हारमोनियम की तरह। ये भी ये किणकिणिया है और ये बीन है, ये सब सारंगी के रूप है अलग-अलग। और ये हमारे यहाँ के राजा हैं जो Jaisalmer में हुए हैं और यहाँ के राजा जो हैं भाटी राजपूत हैं और ये लोग भगवान कृष्ण के वंशज हैं और ये लोग बड़े ही शूरवीर और देश प्रेमी हुए हैं। तो ये जो मुझे चित्र मिले राजाओं के अलग-अलग समय के, मैंने यहाँ संग्रह करने की कोशिश की है। यहाँ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये ओपियम की मनवार है, अफीम की मनवार। हमारे यहाँ मारवाड़ में, राजस्थान में अफीम लेने की परंपरा है। ये गैर कानूनी है लेकिन आज भी जिंदा है। आज भी जब शादियाँ होती हैं, कोई सुखी, कोई सुख दुख का मौका आता है, जब लोग मिलते हैं तो एक दूसरे को अफीम की मनवार बड़े मान मनवार से की जाती है। तो ये जो है अफीम गालनी बनी हुई है, इसके अंदर ये भगवान शिव का शिवलिंगम भी है और ये छालनी लगी, ओपियम डालते हैं, सेफ्रॉन डालते हैं, पानी डालते हैं। इससे जो फिल्टर होकर के जो आता है ओपियम का जूस, इसको ऐसे हथाली में रख करके मैं आपको पिलाऊंगा और आप नेक्स्ट को पिलाएंगे। तो अफीम जो है मनवार की चीज़ें और अदब और कद्र की चीज़ें हमारे यहाँ ये गैर कानूनी भी हैं। और पुराने ज़माने में अफीम जो है ऊँट को भी देते थे ताकि ऊँट लंबी दूरी तक बाहर लेके चल सके। कई प्रकार की आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी अफीम से बनती थी हमारे यहाँ। और राजपूत लोग, शूरवीर लोग जब युद्ध में, युद्ध भूमि में, रणभूमि में लड़ने जाते थे तो उस समय भी अफीम के, अफीम लेकर जाते थे ताकि युद्ध भूमि में उनका हाथ वगैरह कहीं कट जाए, लग जाए तो भी वो युद्ध भूमि में उनको ताकत बनी रहे। तो अफीम की परंपरा हमारे यहाँ सदियों से है। हमारे यहाँ गांधी जी से पहले चरखे थे Jaisalmer में, तो यहाँ हर घर में सूत कटता था। ये मसाल है, ये जो आप देख रहे हो ये ऑयल का बोतल है, ऑयल रखने के इसके मसाज का बोतल है ये हमारे यहाँ का। ये ऊंट का पलान है, दो लोगों का बैठने का कैमल सैडल है ये। और ये जो आप देख रहे हो ये अस्सी कली का घाघरा है, जो अस्सी कली का घाघरा कहते हैं ना, वो यही होता है। इसके अंदर अस्सी पार्ट, अस्सी पार्ट, अस्सी कलियां जोड़ी हुई होती है इसके अंदर, इसी कारण से इसको अस्सी कली का घाघरा कहते हैं। और ये हमारे यहाँ का पारंपरिक घाघरा, और ये बड़ा ही सुंदर दिखता है पहनने में। ये जो आप देख रहे हैं ये बिजनेस ऑफिस है। हमारे यहाँ Jaisalmer जो इलाका है ये सिल्क रूट पे आया हुआ था। यहाँ से इराक, ईरान, अफगानिस्तान, चाइना और यूरोपियन कंट्रीज तक व्यापार के तार जुड़े हुए थे। उसी कारण से Jaisalmer में भी रिच हो गया और यहाँ किला, तालाब, बावड़ियाँ और यहाँ का स्थापत्य कला बहुत रिच है। उसका कारण यही है कि यहाँ पर Jaisalmer व्यापारिक केंद्र था, यहाँ से आयात निर्यात होता था, उससे Jaisalmer बहुत रिच हो गया। और यहाँ आज भव्य किला और हवेलियाँ वगैरह जो दिखती हैं, घर दिखते हैं, वो उसका कारण यही है कि यहाँ व्यापार था। और उस ज़माने में तराजू कैसा होता था, ये यहाँ के बात है राजा के अप्रूव्ड, इसको शेर बोलते हैं। ये कुछ बैयाँ है अकाउंट की, महाजनी बैयाँ। और ये जो आप देख रहे हो ये सब रसोई के बर्तन हैं, जो हमारे यहाँ घर घर में रसोई के बर्तन होते थे, और आज ये बर्तन लुप्त हो रहे हैं, ख़त्म हो रहे हैं। और इन बर्तनों की जगह अब प्लास्टिक की और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें घर में भर रही है। हमारे दादा की, नानी की जो चीज़ें थी घर में सुंदर, वो घरों से ख़त्म हो रही है, निकल रही है, और उसकी जगह जो है अब प्लास्टिक और इलेक्ट्रॉनिक जैसी अप्राकृतिक चीज़ें आई हैं। तो ये सारे जो पुराने बर्तन हैं जो हमारे यहाँ होते थे। और ये बेलन है, ये बेलन बचता है, ये बचता है इसलिए कि सासू को पता चले कि अंदर बिंदनी काम कर रही है, अंदर रोटी बना रही है, निकमी नहीं बैठी है। ये पिचकारी है, पीतल की बनी हुई पिचकारी है ये। ये ईंढानी है, इस पर भी देखो आप काम किया हुआ है, ईंढानी है। ये घड़ा उठाने के लिए काम आती है, लेकिन इसको भी देखो बनाने वालों ने कितना सुंदर बनाया है। ये रेडियो है, रेडियो का मॉडल बना हुआ, किसी ज़माने में रेडियो बहुत लग्जरी होता था, रेडियो के लिए लाइसेंस लेना पड़ता था। तो किसी ने रेडियो का मॉडल बना करके दादी ने अपना सपना पूरा किया कि मेरे पास भी रेडियो है, मॉडल बना करके। इस फोटो में आप देख सकते हो कि ये लेडी गोल्ड के ज्वेलरी पहन करके स्टूडियो में जाकर के फोटो खींचा है रेडियो के साथ। तो ये रेडियो का महत्व प्रदर्शित करता है ये फोटो। ये जो आप देख रहे हो ना, ये कुछ घी भरने के पात्र हैं। हमारे यहाँ देसी घी बहुत होता था। हमारे यहाँ एक गाय होती है थार पारकर। थार पारकर गाय का जो दूध है उसका घी भी बहुत ही पवित्र और आयुर्वेद में श्रेष्ठ माना गया है। तो इसके अंदर घी भर के एक्सपोर्ट करते थे, एक जगह से दूसरी जगह देसी घी ले जाते थे इसमें भर के। और ये हमारे यहाँ की कसीदाकारी है अलग अलग जातियों की। ये सिंधी मुसलमान की हैं, ये राजपूत की हैं। हमारे यहाँ दो प्रकार की एम्ब्रॉयडरी होती हैं। तो ये ऊँट का, घोड़े का, महिलाओं का श्रृंगार है कसीदाकारी के रूप में। जो आप देख रहे हो ये कोठारिया है, इसके अंदर पका पकाया भोजन रखते थे। ये मिट्टी का और गोबर का बना हुआ है, मिट्टी और गोबर का बना हुआ है और इसके अंदर जो है भोजन ठंडा और फ्रेश रहता था। और ये अन्न रखने का कोठार है, इसके अंदर बाजरा रखते थे और बाजरे के अंदर जो है गाय के गोबर का थोड़ा सा राख मिक्स कर देते थे, उससे इसके अंदर कीड़ा नहीं लगता था। ये भी गोबर का और मिट्टी का बना हुआ है। प्रिंट है Jaisalmer का, सिंधी मुसलमान यूज करते हैं इसको। ये अजरक प्रिंट है और सब बहुत पुराना प्रिंट है हमारे यहाँ का, और इसका प्राकृतिक रंगों से प्रिंट होता है। ये कुछ दुर्लभ पुराने कागज हैं जो यहाँ के राजाओं से संबंधित हैं, महारावल रणजीत सिंह, बेरीसाल सिंह जी से संबंधित हैं। इसमें रेवेन्यू, ऑर्डर, लॉ, बैंकिंग आदि का वर्णन है। ये कुछ हस्तलिखित पांडुलिपियां हैं जो मुझे यहाँ मिली है और ये संस्कृत भाषा में लिखी हुई है और इसमें अलग-अलग विषय हैं। रामायण भी है, महाभारत भी है और ये जैन धर्म से संबंधित है, ये एस्ट्रोलॉजी है। तो ये सारे हस्तलिखित ग्रंथ हैं।
ये कुछ मुझे यहाँ हथियार मिले हैं। ये कटार है। कटार केवल मारने के लिए काम नहीं आती थी। हमारे यहाँ औरतें जब प्रेग्नेंट होती थी तो इसको पिलो के नीचे रख के सोती थी ताकि उसको भूत प्रेत या किसी बुरी आत्मा का भय नहीं लगे। हमारे यहाँ कटार के साथ शादी भी हो जाती थी। दूल्हा खुद अपने घर बैठा रहता था और वो अपनी कटार भेज देता था दुल्हन के घर, और दुल्हन जो है कटार से शादी करके दूल्हे के घर आ जाती थी। इसको खांडा विवाह बोलते थे हमारे यहाँ। ऐसी हमारे यहाँ परंपरा रिवाज था। ये कुछ तलवारें हैं हमारे यहाँ की भाटी राजपूतों की। जब वो किसी का सिर काटते थे तो उसको पीछे से छेद करते थे तलवार को, और उस तलवार की विशेष पूजा अर्चना और साधना होती थी। ये कुछ Jaisalmer स्टेट के डॉक्यूमेंट्स हैं, revenue, order, law, banking, business इत्यादि के बारे में। जो लोग पीएचडी करते हैं या जो लोग history में इंटरेस्ट रखते हैं उनके लिए ये भी बहुत महत्व रखता है। और ये बोरा साहब मेरे को मिले हैं यहाँ फॉसिल्स, और कुछ तो फॉसिल्स इतने दुर्लभ है, कई पीएचडी के स्टूडेंट और जो स्कॉलर आते हैं जो बताते हैं कि ये लाखों वर्ष पुराने हैं, और इससे प्रमाणित होता है कि यहाँ पर समुद्र था, समुद्र सूखने के बाद जो है मरुस्थल बन गया।